नमस्कार देवियों सज्जनों, आप सभी दर्शकों का AstroEdify पर हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे Moola nakshatra और जानेंगे इससे संबंधित सारे व्यवसायों के बारे में। और यदि आप ये नहीं जानते हैं कि कैसे आप अपनी कुंडली से उस नक्षत्र को ज्ञात कर सकते हैं जो कि यह निर्धारित करता है कि आपके लिए सबसे सर्वोत्तम क्षेत्र जिसमें आप सबसे अधिक सफलता प्राप्त कर सकते हैं वो कौन सा है, उसके लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए मेथड नाम के वीडियो को देखें। उस वीडियो को आप टॉप राइट कॉर्नर में कार्ड सेक्शन में भी देख सकते हैं। तो यदि आपकी कुंडली में Moola nakshatra ही वो नक्षत्र है जो कि अति महत्वपूर्ण है आपके व्यवसाय को लेकर के, और यह निर्धारित करता है कि आप उस अपने चुने हुए क्षेत्र में कितनी अधिक सफलता प्राप्त कर सकते हैं, तो जानते हैं इससे जुड़े हुए सारे व्यवसायों के बारे में। Moola nakshatra का जो स्वामी ग्रह है वो है केतु, और ये नक्षत्र स्थित होता है धनु राशि में। इसलिए जो भी व्यवसाय इस नक्षत्र के अंतर्गत आते हैं उनमें सम्मिलित गुण पाए जाते हैं केतु के, धनु राशि के और बृहस्पति के। तो सबसे पहले यदि हम बात करें जो कि ऐसे व्यवसायों की जो कि इस नक्षत्र के अंतर्गत आते हैं, वो है चिकित्सा से जुड़े हुए। ऐसे कोई भी व्यवसाय जो कि चिकित्सा से जुड़े हुए हैं, जो कि हीलिंग से जुड़े हुए हैं, जो भी हीलर्स होते हैं वो हम इस नक्षत्र से देखते हैं। जो लोग चिकित्सक हैं या ऐसे क्षेत्रों में कार्य करते हैं जो कि विषैले पदार्थों से संबंधित हों, या ऐसे शोधकर्ता हैं जिनके ऐसे विषयों के शोधकर्ता हैं जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा शोध अभी तक नहीं किया जा सका है, वो इस नक्षत्र से देखे जाते हैं। फिर यदि हम देखें तो ऐसे शोधकर्ता जो कि खासतौर से आनुवांशिक विज्ञान या सूक्ष्म जीव विज्ञान के शोधकर्ता हैं वो इस नक्षत्र से देखे जाते हैं। जो लोग मॉर्टिशियंस हैं या मनोवैज्ञानिक हैं, मनोचिकित्सक हैं, वो इस नक्षत्र से देखे जाते हैं। क्योंकि केतु यहाँ पे यदि हम चिकित्सा की बात कर रहे हैं तो केतु हीलिंग को दर्शाता है, केतु दर्शाता है चिकित्सा को। पर यहाँ पे यदि हम चिकित्सक देखें तो नॉर्मल फिजिशियंस या सर्जन्स इस नक्षत्र से नहीं देखे जाते। इस नक्षत्र से चिकित्सा से जुड़े हुए वो लोग देखे जाते हैं जिनके ऊपर केतु का प्रभाव है, जो जि ऐसे क्षेत्रों में कार्य कर रहे हैं जो जिसके ऊपर केतु का प्रभाव आता है, जो केतु से जुड़े हुए हैं। तो केतु दर्शाता है ऐसे क्षेत्रों को जिनके ऊपर अभी बहुत ज़्यादा शोध नहीं किया जा सका या विषैले पदार्थों से संबंधित कार्यों को केतु दर्शाता है। इसलिए ऐसे क्षेत्रों में कार्यरत जो चिकित्सक हैं, जो व्यक्ति हैं, वो इस नक्षत्र से देखे जाते हैं। फिर ये नक्षत्र दर्शाता है राजनीति को। जो लोग भी राजनेता हैं, नेता हैं, मंत्री हैं, जजेस हैं, पुलिस सेवाओं में हैं या फिर आर्मी में हैं, सेना में हैं, ऐसे व्यक्ति इस नक्षत्र से देखे जाते हैं। जो लोग पब्लिक लीडर्स हैं, बहुत अच्छे वक्ता हैं, वो इस नक्षत्र के अंतर्गत आते हैं। क्योंकि ये नक्षत्र धनु राशि के अंतर्गत आता है और धनु राशि और बृहस्पति दोनों ही अग्नि तत्व को दर्शाते हैं। तो अग्नि तत्व की मात्रा जहां ज्यादा होगी वहां पर ऐसे व्यवसाय आ, सामने आते हैं। ऐसे व्यवसायों को जो प्रभावित करता है वो सबसे ज़्यादा धनु राशि और बृहस्पति प्रभावित करते हैं। इसलिए और बृहस्पति दर्शाता ही मंत्रियों को, दर्शाता ही राजनीति को है। तो जो लोग आ, सरकार से संबंधित हैं, ख़ास तौर से नेता या राजनीति से संबंधित हैं, पुलिस सेवाओं से संबंधित हैं, वो इस नक्षत्र से देखे जाते हैं। रक्षा सेवाएं इस नक्षत्र से देखे जाती हैं, खास तौर से आर्मी। आ, इसके बाद ये नक्षत्र दर्शाता है ऐसे सभी व्यक्तियों को जो कि अंगरक्षक हैं या जिनके अंदर ऐसे व्यवसायों को जिसके जिसमें आपकी शारीरिक ऊर्जा की आवश्यकता हो, ऐसे व्यवसाय इस नक्षत्र के अंतर्गत आते हैं। जैसे कि अंगरक्षक हो गए, जो लोग रसलर्स हैं वो इस नक्षत्र से देखे जाते हैं। फिर ये नक्षत्र दर्शाता है खुफिया एजेंसीज को, डिटेक्टिव एजेंसीज को, जो लोग जासूस हैं, जो लोग डिटेक्टिव्स हैं या इन्वेस्टिगेटर्स हैं, खोजबीन करने वाले लोग हैं, वो इस नक्षत्र से देखे जाते हैं, क्योंकि इसमें केतु का बहुत ज़्यादा प्रभाव है और केतु दर्शाता है खोजबीन को, केतु दर्शाता है किसी भी चीज़ की गहराई में जाकर के उस चीज़ को ढूंढने की प्रक्रिया को केतु दर्शाता है। इसलिए ऐसे सभी व्यवसाय जिनमें खोजबीन कर दी जाती हो, जो कि जासूसी से संबंधित हो, जो कि छिपे हुए रहस्यात्मक चीज़ों से संबंधित हो, वो केतु दर्शाता है। इसलिए ये सारे व्यवसाय भी मूल नक्षत्र के अंतर्गत आते हैं। फिर ये नक्षत्र दर्शाता है ऐसे सभी व्यवसायों को जो कि संबंधित हैं, जो कि संबंधित है ऑकल्ट विज्ञान से, यदि हम कहें, क्योंकि केतु और बृहस्पति दोनों ही दर्शाते हैं ऐसी ऐसी चीज़ों को, ऐसे ज्ञान को जिसके बारे में बहुत लोग नहीं जानते। और ख़ास तौर से ऑकल्ट विज्ञान, ख़ास तौर से जो लोग तांत्रिक हैं, जो लोग तंत्र और मंत्र का अध्ययन करते हैं, या फिर जो लोग ज्योतिष शास्त्री हैं, वो इस नक्षत्र से देखे जाते हैं, क्योंकि केतु और बृहस्पति दोनों ही इन इन्हीं सारे व्यवसायों को पूर्णतः संबोधित करते हैं। फिर ये नक्षत्र ऐसे वैज्ञानिकों को दर्शाता है, ऐसे लोगों को दर्शाता है जो जुड़े हुए हैं खगोल शास्त्र से। जो भी खगोल शास्त्री हैं वो इस नक्षत्र से देखे जाते हैं, गणितज्ञ देखे इस नक्षत्र से देखे जाते हैं, जो लोग भौतिक शास्त्र भौतिक शास्त्री हैं या आणविक भौतिक शास्त्री हैं, न्यूक्लियर फिजिसिस्ट जिसे हम बोलें, वो इस नक्षत्र से देखे जाते हैं। फिर ये नक्षत्र इस ऐसे क्षेत्रों को भी, ऐसे उद्योगों को भी संबोधित करता है जो कि जुड़े हुए हैं खनन से, माइनिंग से, और को, कोयला और पेट्रोलियम उद्योग इस नक्षत्र से देखा जाता है, क्योंकि केतु दर्शाता है जमीन में छिपी हुई चीज़ों को, ऐसी ऐसी चीज़ों को, ऐसे सभी पदार्थों को जो कि छिपे हुए हैं, जो कि रहस्यात्मक है, जो कि सामने नहीं नजर आते, उनको आपको निकालना पड़ता है गहराई में जाकर के। तो जितने भी ऐसे व्यवसाय हैं जो कि केतु से संबंधित हैं, वो सारे के सारे मूल नक्षत्र के अंतर्गत आते हैं। तो ये वो भिन्न भिन्न प्रकार के व्यवसाय हैं जो कि मूल नक्षत्र पूर्णतः संबोधित करता है।
और यदि आप अपनी कुंडली से इस ये कैसे आप ज्ञात कर सकते हैं कि सभी विस्तृत क्षेत्रों में से आपके लिए सबसे अच्छा क्षेत्र कौन सा है, उसके लिए आपको चार निष्कर्ष सम्मिलित करके देखने होते हैं और चार निष्कर्ष आपको प्राप्त होते हैं राशि द्वारा, ग्रह द्वारा, भाव द्वारा और नक्षत्र द्वारा। इन सभी विषयों के ऊपर हम पिछले वीडियोस में चर्चा कर चुके हैं और यदि आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप पिछले वीडियोस चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। इससे आपको ज्ञात हो सकेगा कि आपके लिए आपकी कुंडली के अनुसार सबसे अच्छा और उत्तम क्षेत्र कौन सा हो सकता है जिसमें आप सबसे अधिक सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो ये था मेरा दृष्टिकोण मूल नक्षत्र और इससे जुड़े हुए सभी व्यवसायों के बारे में। यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर सब्सक्राइब करें। कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक और Twitter पेज पर भी जा सकते हैं। कोई भी प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप मुझे मेल कर सकते हैं, अन्यथा हम आपसे अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। अगले वीडियो में चर्चा करेंगे पूर्वाषाढ़ नक्षत्र और उससे जुड़े हुए सभी व्यवसायों के बारे में। तब तक के लिए आज्ञा दें, नमस्कार और धन्यवाद।